हेलो एवरीवन, मेरा नाम है गगन और आप देख रहे हैं GagTech. गाइस, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको नहीं पता कि grofers कंपनी जो है अब वो blinkit हो चुकी है और आपको blinkit से ऑर्डर करना नहीं आता है, तो आज के इस video में दोस्तों मैं आपको Blinkit App Se Order करना बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको blinkit पे जब आप ऑर्डर करेंगे तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट्स कूपन कैसे अप्लाई करना है या यहाँ पे कोई ऑफर चल रहा है तो आप उसको कैसे चेक कर सकते हैं। जो भी प्रोमो कोड वगैरह होगा सारा कुछ मैं आज के इस video में आपको बताने वाला हूँ। काफ़ी ईजी तरीके से मैं आपको बताऊंगा कैसे आपने अपने लिए ऑर्डर करना है। उसी प्रकार से दोस्तों आपने अपने लिए ऑर्डर कर लेना है blinkit से। तो सबसे पहले दोस्तों आपको ये blinkit की ऐप इस प्रकार से दिखाई देगी, तो आपने इसको ओपन करना है। जब आप इसको ओपन करेंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना होगा, सबसे पहले सबसे पहले आपको अपना अकाउंट यहाँ पे लॉगिन करना है। तो लॉगिन करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, ये जो आप अकाउंट वाला बटन देखेंगे स्क्रीन पर नीचे की तरफ राइट साइड में, तो आपने इस बटन पर क्लिक करना है। जब दोस्तों इस बटन पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको लॉगिन का बटन दिखाई देगा ग्रीन कलर का, तो आपने लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करेंगे आपको ये बोलेगा इंटर मोबाइल नंबर, तो आपने अपना मोबाइल नंबर इंटर कर लेना है जिस मोबाइल नंबर से भी आप अपना अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे अभी अपना मोबाइल नंबर एंटर कर लेता हूँ, उसके बाद मेरे फ़ोन पे एक ओटीपी आएगा और फिर मेरा अकाउंट यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि मेरा अकाउंट यहाँ पे सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका है। तो यहाँ पे आपको इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई दे रहा होगा। जब आप इसको लॉगिन कर लेंगे, होम पेज है इसका, तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना होगा, अपने लिए जो भी जिस प्रोडक्ट का भी आप ऑर्डर करना चाहते हैं, ग्रोसरी या डेली यूजेस जो भी प्रोडक्ट है, आप उसका यहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं। तो आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ से वो आइटम सर्च करना है जिसका भी आप ऑर्डर करना चाहते हैं। आइटम सर्च करने के लिए दो तरीके, मैं आपको दोनों तरीके बताता हूँ। तो पहले तो आप ये देखेंगे यहाँ पर सर्च बार, तो आपने सर्च बार में जिस आइटम का भी ऑर्डर करना है आप उसको यहाँ पर लिख के सर्च कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप किसी टी बैग या कुछ भी ऐसे यहाँ पे आप देख रहे होंगे नेम आ रहे हैं, बिस्किट या जो भी आप जिस चीज़ का चॉकलेट या दाल आटा जिस चीज़ का भी आप ऑर्डर करना चाहते हो तो आपने उसका नेम लिखना और आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जो भी प्रोडक्ट अवेलेबल होंगे जिसका आप सर्च कर रहे हैं वो सब यहाँ पे शो हो जाएंगे, अलग अलग क्वांटिटी के साथ, अलग अलग प्राइस के साथ। तो आपको अपनी पसंद का प्रोडक्ट यहाँ से चूज़ कर लेना है। या फिर दोस्तों अगर आपको कैटेगरी के थ्रू प्रोडक्ट सर्च करना है तो आपने कैटेगरी वाले बटन पर क्लिक करना है। या आप देखेंगे कैटेगरी का बटन यहाँ पे, तो आपने इस पर क्लिक करना है। जब आप कैटेगरी वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारी कैटेगरी देखने के लिए मिलेंगी। जो डेली डेली नीड के प्रोडक्ट होते हैं आपको यहाँ पे उनकी हर एक प्रोडक्ट की कैटेगरी देखने के लिए मिल जाएगी। ये आप देखेंगे ग्रोसरी एंड स्टेपल्स और vegetable fruits, household items, noodles और bakery biscuits, personal care product, यहाँ पे काफ़ी सारी कैटेगरी है। मैं आपको एक एक करके बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। आप यहाँ पे अपनी तरफ से देखेंगे तो आपको ऑलमोस्ट जो भी घर में प्रोडक्ट हम यूज़ करते हैं, डेली यूजेस प्रोडक्ट जो होते हैं, वो आपको ऑलमोस्ट यहाँ पे सभी कैटेगरी मिल ही जाएंगे। तो आपने अपनी पसंद की जो भी प्रोडक्ट जिसका भी ऑर्डर करना है आपने उस प्रोडक्ट को चूज़ कर लेना, उसके बाद आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो था कि आपने प्रोडक्ट को कैसे सर्च करना है। अब मैं दोस्तों आपको यहाँ पे एक प्रोडक्ट सर्च करके दिखाता हूँ और उसका मैं आपको ऑर्डर करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं एक प्रोडक्ट चूज़ कर लेता हूँ कोई भी, उसके बाद हम ऑर्डर करते हैं उसका।
तो दोस्तों ये जो अभी आप प्रोडक्ट देख रहे हैं ये रियल मसाला पोमेग्रेनेट जूस है, यानी कि अनार जूस है। तो मैं इसका आपको ऑर्डर करके दिखाऊंगा। जब आप दोस्तों प्रोडक्ट पे क्लिक करेंगे जिसका भी आप ऑर्डर करना चाहते हैं तो आपको इस प्रकार से उसका इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर उसकी जो भी इमेजेस अपलोड होंगी वो आपको यहाँ पर दिखा देगा। ठीक है दोस्तों, तो आपको यहाँ पर उसकी सारी इमेजेस देख लेनी है, जो भी उसका पैकेट होगा, बॉक्स होगा, आपको आइटम का वो यहाँ पर दिखा देगा। आपको उसका आइटम का नेम क्या है वो यहाँ पे शो हो जाएगा। आपको नीचे आप देखेंगे प्रोडक्ट की इमेज के नीचे, और उसकी क्वांटिटी क्या है वो भी आपको दिखा देगा। उसी के जस्ट नीचे आपको प्राइस शो हो रहा होगा। तो आप देखेंगे कि जो उसका जो ये है जूस है, रियल मसाला पोमेग्रेनेट जूस है और वन लीटर क्वांटिटी है। आप देखेंगे यहाँ पर वन लीटर लिखा हुआ है और उसका प्राइस है साठ रुपये। एक सौ बीस रुपये एम आर पी होगी इसका, तो साठ रुपये डिस्काउंट के साथ ये दे रहे हैं, तो साठ रुपये में मुझे ये मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें देख लेने। नीचे आपको कस्टमर के रिव्यू देखने के लिए मिल जाएंगे, कस्टमर ने क्या रिव्यू दिया है, इसको बैड रेटिंग दी है, एवरेज रेटिंग दी है या गुड रेटिंग दी है। आपको यहाँ से उससे आइडिया लग जाएगा कस्टमर ने इस प्रोडक्ट को कैसा बताया है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना होगा, एड का जो बटन आप देख रहे हैं येलो कलर का, आपने एड वाले बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप एड वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका ये आइटम आपके कार्ट में ऐड हो जाएगा। यहाँ पर नीचे आपको दिखा देगा व्यू कार्ट का एक बटन, तो आपने व्यू कार्ट वाले बटन पर क्लिक करना है। जब आप व्यू कार्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका आइटम और उसका प्राइस जो होगा, यहाँ पे अगर कोई एडिशनल चार्जेस लग रहे होंगे तो वो सब आपको शो हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे बिल डिटेल्स में आपको आपका आइटम का प्राइस दिखा रहा है, एम आर पी एक सौ बीस रुपये, प्रोडक्ट डिस्काउंट साठ रुपये हो गया और सर्विस चार्जेस यहाँ पे प्लस हो गए हैं उन्नीस रुपये। तो यानी कि जो आपका प्रोडक्ट है साठ रुपये का आपको मिल रहा था, बट उन्नीस रुपये और उसमें ऐड हो गए हैं, तो अब ये सेवेंटी नाइन रुपीज़ का आपको पड़ेगा। तो आपको ये सारी चीज़ें देख लेनी है। उसके बाद आपने प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करना है। जब दोस्तों आप प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बोलेगा ऐड न्यू एड्रेस के लिए, यानी कि अगर आपने अभी तक अपना एड्रेस ऐड नहीं किया है तो आप अपना एड्रेस ऐड कर लीजिए इसमें। तो मैं अभी यहाँ पे अपना एड्रेस ऐड कर लेता हूँ। तो जैसे ही दोस्तों हम एड्रेस ऐड करने के लिए बटन पे क्लिक करेंगे, वैसे ही हमसे बोलेगा लोकेशन ऑन करने के लिए, तो हमें अपने मोबाइल की लोकेशन ऑन कर लेनी है, एनेबल कर लेना है उसको। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं मैंने अपना एड्रेस यहाँ पे एंटर कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे ये दिखा रहा है आपको सेव एड्रेस एंड प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करने के लिए, तो आपने इस बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको दिखा देगा एक बार फिर से आपके ये जो समरी होगी वो आपको फिर से दिखाएगा। उसके बाद आपने प्रोसीड टू पे वाले बटन पे क्लिक करना है। ग्रीन कलर का बटन आ रहा होगा नीचे, आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे आप इस बटन पे क्लिक करेंगे आप पहुंच जाएंगे पेमेंट वाले पेज पे। तो यहाँ पे दोस्तों आपको ऑफर्स या जो भी प्रमोशन यहाँ पे होगा, प्रोमो कोड वगैरह, वो सब कुछ यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। तो मैं यहाँ पे आपको बता दूं, देखिए दोस्तों कि अगर आप कोई भी कूपन या कोड अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आपको वो देखने के लिए मिल रहा होगा। या अगर आप यहाँ पे देखेंगे प्रोमो कोड, अगर यहाँ पे यहाँ पे देखना चाहते हैं कि ऑफर्स क्या है बैंक की तरफ से या कोई भी प्रोमो कोड, तो वो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे एस बी I card का ऑफर चल रहा है, यहाँ पे पाँच परसेंट ऑफ होगा, जिसमें कि आपको सौ रुपये तक का डिस्काउंट्स मिल सकता है। लेकिन इसकी एक कंडीशन है कि आपको ऑर्डर जो कर रहे हैं वो उसकी हज़ार रुपये वैल्यू होनी चाहिए कम से कम।
और उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे दिखाएगा पेटीएम से अगर आप ऑर्डर करेंगे तो यहाँ पे जो भी ऑफर्स चल रहे होंगे जब आप ऑर्डर कर रहे होंगे आपके टाइम पे क्या ऑफर्स हैं, अभी मैं उस चीज़ को नहीं बता सकता, लेकिन अभी आप देख रहे होंगे स्क्रीन पे तीन ऑफर्स यहाँ पे अवेलेबल हैं, पेटीएम की तरफ से, पेज ऐप की तरफ से और यहाँ पे मोबीक्विक की तरफ से। तो सबकी कंडीशन होती है, हम किस कंडीशन में कौन से ऑफर्स को यहाँ पर अवेल कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि किसी में मिनिमम सात सौ पचास रुपये का ऑर्डर करना है, किसी में हमें पाँच सौ रुपये का ऑर्डर करना है मिनिमम, और किसी में हमें सात सौ रुपये का ऑर्डर करना है। हर एक की अलग अलग कंडीशन है। तो बट मेरा जो अभी ये अमाउंट है केवल सेवेंटी नाइन रुपीज़ का है, तो इसलिए मैं इन ऑफर्स के लिए एलिजिबल नहीं हूँ, तो इसको मैं स्किप कर देता हूँ अभी। तो यहाँ पे दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ पेमेंट आपको कैसे करनी होगी। पेमेंट करने के लिए आपको ऑनलाइन काफ़ी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। आप देखेंगे यूपीआई है, कार्ड के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं, या पे लेटर का भी एक इन्होंने ऑप्शन दिया है, तो इसके लिए हमें अप्लाई करना होगा, जब अप्रूवल आएगा जब भी हम कर पाएंगे। तो मैं नेक्स्ट video में इसको आपको इसके बारे में आपको समझा दूंगा, अभी video में नहीं बता सकता क्योंकि video फिर बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगा। या फिर कैश का यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, cash on delivery, net banking वगैरह। तो आप जैसे भी पेमेंट करना चाहें आप कर सकते हैं। तो मैं अभी कैश ऑन डिलीवरी इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही आप दोस्तों कैश ऑन डिलीवरी वाले बटन पे क्लिक करेंगे आपको बोलेगा प्लेस ऑर्डर के लिए, तो यहाँ पे आपने इस पे प्लेस ऑर्डर वाले बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा ऑर्डर सक्सेसफुली यहाँ पे प्लेस हो चुका है। तो अब ये दोस्तों ऑर्डर मुझे 12 मिनट में मिल जाएगा। यहाँ पे इसने दिखा दिया ऑर्डर अराइविंग इन 12 मिनट्स, तो ये ऑर्डर मुझे मेरे पास मिल जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आपने Blinkit पे ऑर्डर कर लेना है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये video अच्छी लगी होगी। जो कुछ मैंने आज के इस video में आपको बताया आपको सब कुछ आसानी से समझ आ गया होगा। दोस्तों अगर आप इस video में मुझसे कुछ और भी जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, मैं आपकी डेफिनेटली हेल्प करूंगा। तो दोस्तों अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक कर दीजिए, और दोस्तों अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।